फिलाल गोंदिया जिले में धान खरीदी चल रही है और धान खरीदी एक तिस जनवरी तक जारी रहेगी गोंदिया जिले में अब तक 19 लाग 91,000 क्विंटल धान की खरीदी की जा चुकी है और 69,890 किसानों ने अपना अनाज जिला विपनन संकत्वारा अधिकृत केंडर पर बेचा है गोंदिया जिले में अब तक किसानों के बैंक खाते में 116 करोड रुपे बकाया हो चुके है और अभी भी गोंदिया जिले में किसानों के 258 करोड रुपे बकाया है इसलिए किसान अब मांग कर रहे है कि ये भुकतान जल से जल क्या जाए ताकि पैसे का इस्तिम चार जानेवारी दोनाजार चोई सकेर 111,000 विंटल धानाची खड़े दी धाली आए सदर खड़े दी एकुनसाट फजार आट से नाव शेतकर्या मातपत करना का लिल्यासूं धानाची चुकारे 170 कोटी ये शेतकर्या चाखाते और आणलाइन परदती ने और गर करना का लिल्यासूं और और शेतकर्या चुकारे रखकाम रूपए 288 करोड ये लवकराज शेतकर्या चाखाते और आधा करना की थी कैमरा परस्टन राजकुमार मोहड के साथ शितिजा देशमुकी रिपोर्ट